Hello Fans Welcome to our YouTube channel LifeHacks दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel LifeHacks पर हारदिक स्वागत है आज हम LifeHacks पर आपके लेकर रहे हैं एक ऐसी जानकारी जिसके बारे में आपका जानना बहुत जुरूरी है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि इस महाशिव राती पर बूल कर भी शिवलिंग पर ना चड़ाए ये पांच चीजे वरना बगवान शिव नाराज हो सकते हैं आज हम आपको बता रहे हैं कि बगवान शिव को सबसे शक्तिशाली प्रमेश्वर माना जाता है उनकी पूजा केवल हिंदू ही नहीं बलकि हर दरम किसी न किसी रूप में करता है एक बात और वैसे तो बगवान शिव की पूजा करने से हर मनो कामना पूरी होती है ऐसे में बगवान शिव का एक रूप शिवलिंग वी है और शिवलिंग ब्रमान का प्रतीख है वैसे तो शिवलिंग के पूझन से सभी परकार की इच्छा पूर्ण होती है पर इसके पूझन में भी विशेष साफदानिय बर्तने की अवश्यकता है और यदि आप शिवलिंग की पूझा करते हैं तो कुछ विशेष साफदानिय बर्ते बगवान शिव के पूजन के समय इन पांच चीजों के प्रयोग से बचे आपको बता दे कि बगवान शिव के पूजन के समय तूलसी पत्तर ना चड़ाए तूलसी को बगवान विश्नु की पत्नी रूप में सविकार किया है और शिवलिंग की पूजा करते समय तूलसी नहीं चड़ानी चाहिए एक बात और बता दे कि लाल सिंदूर को सुहागन की निशानी माना जाता है और वहीं बगवान शिव को बैरागी माना जाता है इसलिए शिवलिंग पर लाल सिंदूर चड़ाने की शास्तरों में मना ही है हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि बगवान शिव योगी माने जाते हैं और जबकि लहसन प्यार और बेंगनादी सब्जियों को तामसी माना जाता है पर ये सबी चीजे शिवलिंग पर नहीं चड़ानी चाहिए हमेशा ध्यान रहे कि शिवलिंग के पूजन के समय जल चड़ाना अवश्यक होता है और जल चड़ाते समय ध्यान रहे कि उसमें तूटे हुए चावल न हो क्योंकि तूटे चावल को अशुद माना जाता है एक बात और वही साबूद चावल चड़ाना शास्त्रों के अंसार शुब माना जाता है हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि तिल को बगवान शिव के पूजन के समय अर्पित करना शास्त्रों के अंसार अमानने है और एक और बात कि तिल को बगवान विश्णू के मैल से उत्पन हुआ माना जाता है और इसलिए तिल को शिवलिंग पर अर्पित करना नहीं चाहिए तो दोस्तों ये था मारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि आपको इस शिवरात्तरी पर कौन सी चीजे शिवलिंग पर नहीं चड़ानी चाहिए जिससे बगवान शिव आपसे परसन होने की बजाए आपसे रूट जाए तो अगर आप भी बगवान शिव को परसन करना चाहते हैं तो द्यान रखे कि ये चीजे बूल से भी बगवान शिव पर न चड़ाएं तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो फाइदे मन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशे करें इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शियर करके ज्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुचाएं लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना मत बूलें कीप शेरिंग एंड कीप स्पोर्टिंग अस हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स फोर वाचिंग